नमस्कार विद्ध्यार्थी मित्रों, आप सौनू स्वागत छे। विद्ध्यार्थी मित्रों आपने नियमित्रिते टिवी ना माध्यम्थी मलीने ग्ण्यान सेतु पुस्तिका और अनी समझ सरस्रिते आपने मेडवी रहा छिए। तमे ग्ण्यान सेतु में आपवामा आविल प्रश्णों, आने वास्तवमा तो ए भाषा नी जुदी-जुदी प्रवरुत्तियों सरस्रिते करो छो, अइथी जे मार्गदर्शन आपवामा आवे छे। ए बराबर समझी ने, सांभडी ने, एने अनुसरो छो, जरूर पड़े तमारा वाली और क्यारेक शिक्षक नूपन मार्गदर्शन मेडवो छो। आपने ग्ञान सेतु द्वारा गत वर्ष एटले के दोरन सात्मा जे गुजरातीव ना पाठ्य पुस्तक मा जे कई आपने भणया छिए। वास्तमत आपने भाषा शिख्या छिए। अने आ वर्ष एटले के हावे दोरन आठमा जे आपने आवी चुक्या छिए त्यारे जे कई शिखवाना छिए। वाशा नी जे विद विद प्रवरुत्यों आपणे करवाना चीए। भाशा जे रिते शिखवाना चीए, समझ वाना चीए, एने सेतु बने ए प्रकार नी प्रवरुत्य आपणे आछल्ला एक टलाक समय थी रस्पुर्वक करी रहा चीए। तमें एक कदम, बिजू कदम, त्रिजू कदम, एम कदम माड़ता माड़ता आजे छेग विश्मा कदम सुधी पहुचिया छो ये वातनों आनन छे, विश्मु कदम पण मजानू कदम छे अनि एक कदम पण गत वर्षे तम्wenे पड़य पुस्थक में एक सरस्मजाणों जे एकम भणया हता Σुभासितो एनली लगता जमँँः प्रश्णों छे साथे साथे भाशा ने लगती सरस्मजाणी प्रविर्वृतियो छे तो मने लागे छे के तमे घत वर्ष्मू पाठे पुस्तक लैलीदू हशे, तमारा हाथ मा ग्न्यान से तु पुस्तिका पण हशे, औने कलम तो हशेच, तो शरू करिये कदम 20 नी प्रवृत्तियो प्रश्ण एक, नीचे नूँ चित्र जुओ, औने चित्र आधारे 10 वाक्यों लखो विद्ध्यार्थिमित्रो, अहीं तमारी समक्ष एक चित्र आपवामावियू छे एक चित्र तमारे बराबर जोवानू छे, औनू अवलोकन करवानू छे अने अवलोकन करया पछी तमारे एने विशे नीचे आपेली जग्यामा 10 वाक्यों लखवाना छे विद्ध्यार्थिमित्रो आप प्रश्ण थी तमें परिचित्छो, अगाव पन आप्रकाननी प्रवृत्तियों आपने करी छे चित्रने बराबर जोवानू छे, एनू अवलोकन करवानू छे, एने वाचवानू छे, चित्रने वाचवू एपने कड़ा छे अने पछी तमारे तमारी मौलिक भाषामा लखवानू छे, तो अप्रवरूत्ती गणिज बजानी छे, रस्नी छे, आनंद नी छे, जरूर कर जो, अने हवे आपने जोईए बीजो प्रश्ण स्क्रीन पर प्रश्ण बे, एकम आधारे अधूरी पंक्तियो पूर्ण करो, अहीं तमारी समक्ष बे पेटा प्रश्णो आपवामा आवया छे, अने एमा काव्यनी पंक्तियो छे, पणे अधूरी छे, एतले वच्चे नो जे भाग छे, एमा जे शब्दो पंक्तिनो जे भाग चुकाई गयो छे, अथवा तो आपवामा आवयो नथी एने तमारे लखवानू छे, सरस्रीते लखवानू छे, अने ए माटे तमारे गत वर्ष नो जे एकम हतो, तुरन सात नो एकम सुभाशीतों ने याद करवानू छे, तरत बदू याद ना आवे, तो तमारे पठ्थय पुस्तक न एकमने जोवानू छे, एमा आपेला सुभाशीतों नू सरस्रीते वाच्चन करवानू छे, एटले के पठन करवानू छे, एपछे आपने याद लखवानू छे, तो अहीं, जे पहलो पेटा प्रश्न छे, एमा मंजिल हो जेनू, अने छेल्ले दाता नहीं जुए, तो वास एपछी सुभाशीतों भाग आपवाम आवयो नथी, अने छेल्ले बतावे छे, ए रिते पंक्तिनों छेडों आपवाम आवयो छे, तो वच्चेनों भाग तमारे यादकरीने, वाचीलाईने सरस्रीते लखवानू छे, सरस अक्षरे लखवानू छे, विद्यर से मित्रों, सरस मजानी प्रवरूती आपने शरू करीजे, मुड़तों तमने ए ख्यालाव बोजोई है कि सुभाशीतों ए शब्देज किटलों मजानू छे, सारी रिते बोलाएलू जे कई छे, एने सुभाशीत कहेवाए, सुकती पन कहेवाए, सुविचार पन कहेवाए, अने गत वर् जे बोलाएलू छे, एने अपने सुकती कहिए छे, तो गत वर्षे जे भणया ए तो खरूज, ए सिवाए, तमे बीजे पन, अने कवार आ प्रकार ना सुविचारों सामड़े हाशे, वाचे हाशे, अने तमे क्यारेक पोते पन ए सुविचारों नो बोली ने क्याक उल्लेक पन करता जहशो, तो हवे पछी नो प्रश्ण चे, ए पन एकमाधारित प्रश्ण चे, तो ए पन जोई लईए, प्रश्ण त्रण, नीचे नो भाव दर्शावती पंक्तियों एकम माथी शोधी ने लखो, विद्यार्थी मित्रों, अहीं तमारी समक्ष केटलाक वाक्यों आ आपवामा आवया चे, आ वाक्यों गद्य सोरूपे चे, इटले के विधान नी रिते चे, विधान वाक्यों चे एम पन आपने कही शकीए चे, जेमके अहीं पहलू वाक्या आपने माँ चे, महें तु मानस कदी भाग्यना भरोसे बैसी रहतो नथी, बीजू वाक्य चे, द अलावे चे, आने चोथू वाक्या चे, इरिशा रूपी आग कदी या ठारी शकाती न थी, तो आ बधाजी चे वाक्यों चे, एवाक्यों गद्य माँ चे, एटले के अभीधा मां सिधे सिधा कहवाया चे, सिधे सिधा लखाया चे, पन तमने जे प्रश्न पुछवा मों आ जानों चे के नीचे नो भाव दर्शावती पंक्तियों एकम माथी शोधी ने लखो, भाव तो आनों आज रहवो जोईए, जे वाक्यों नो भाव चे, पन तमारे कविताना स्वरूप मा, काव्य स्वरूप मा, पध्यना स्वरूप मा, शोधी ने पंक्ती लखवानी चे, आने एने माटे एक कम तमारे खोली ने जोवो पडशे, तमने मात्र एक वाक्य माटे एक पंग्ती शोधी ने आपिशुं, बाकी नी प्रवरुती तमे सरस्रीते पूतानी जाते कर जो, तो बीजा नंबर मुझे वाक्य छे, या रिते छे के दान आपवावाडू लेनार कोण छे ए जोतो न थी, आज भाववाडी काव्य पंग्ती आपने लखिये, तो आपने पंग्ती लखी छे, या चक नी जातने कदी दाता नहीं जुए, या दावियू तमने, दे ए रस्ता नहीं जुए, उद्यमी हो हस्तनी रेखा नहीं जुए, दानेश्वरी नू काम छे खेरात वेचवी, या चक नी जातने कदी दाता नहीं जुए, तो तमें जो ही शको छो कि के वही मझा पड़े चे, आ गध्य स्वरूप छे, एज भाव अई पध्य स्वरूप माँ छे, तो या नी नज्जाकत, केटी सरस्त बने चे, और आपने गमे चे, और तरत याद रही जाए चे, वाक्ये हो बने के आपने भुली जहिए, पने अई थी जे प्रवृत्ती कराववामा आवे चे, इस सरस्रीते करो छो, पड़ एक वार, पाची मारे कहेवानी तो छे, के अत्यारे तमारे तमारी आ ग्ण्यान सेतू पुस्तिकामा लखवानू नथी, एने माटे तमने अलाएदो समय आपवानू छे, एटले के आपीसोड पूर्ण थाए, ए पची निराते, तमारी अन्नू कुडताये, तमारा आवकाशे, तमारे एमा लेखन कारिये करवानू छे, पड़ा, समझी तो लेवू पड़े, समझी लेशू, तो आपड़े ए प्रवृत्तिने योग्या रिते करी शकीशू, एने योग्या न्याय आप हवे पची नो प्रश्ण छे, ए जरा वर्णनात्मक छे, एटले कि तमारे एमा एकमने आधारे, एमा माहीतिने लगता प्रश्णों छे, ए लखवाना छे, तो प्रश्ण 4 ने पन जरा समझी लेए, प्रश्ण 4 प्रश्णों ना उत्तर आपो, मैं कहुएं, अहीं तमारी सम प्रश्णों आपवमावया छे, ए पाच प्रश्णों एकम आधारीच छे, आने एकम हतो, सुभाशी तो जे गत वर्श्ण आपने माने हतो, मात्र भणया हता यम हूँ नहीं को, पन मानया हता, ए एकमने आपने माने हतो यम आपने कहीशो, तो एमा जे पाच प्रश्णों एने माटे तमने जरूरी जग्यापण नीचे आपवमावी छे, तो सरस्रीते तमारे ए प्रश्णों ना जवाब लखवाना छे, पन एने जरा समझीतो लेवाज जोईए, जमके पहलो प्रश्ण छे के दानवीर केवा होए छे, तो अहीं दानवीर ना लक्षणों जे सुभा शित माँ आपया छे, ये तमारे याद करी ने, अहीं यां पंक्तिस्वरूपे नथी लखवाना वाक्या स्वरूपे तमारे लखवाना छे, ओछा शब्दों माँ सारी रिते केवी रिते लखी श्रकाए, ये पन एक कउशल ले छे, माल दोस्तो येटले तमारे एक कउशल केडववानू छे बीजो प्रश्ण चे शुर्वीर ना लक्षणों जणावू एटले के शुर्वीर केवो होय लक्षण एटले शुर्वीर केवो होय एड़ामों कया गुणों होय एज लक्षणों गुण कहो के लक्षणों कहो तो एपन तमें सरस्रीते लखी शक्षो प्रश्ण मां बैप प्रश्णों छे आम तो पहला तो सर्खामनी कौनी साथे करवा मावी चे ए याद करूँ पडशे अने शा कारणे कारण के सर्खामनी तो समान वच्चे थाए एक सर्खा क्षेत्रों होए त्यारे अमनी वच्चे सर्खामनी करी शकाई एटले अईया आपने एपन जानवानु छे के कौनी साथे सर्खामनी संतनी करवा मावी छे अने शा माटे आब अन्य जवाबो तमारे सरस्रीते लागव पूर्वक ओछा शब्दों मा लखवाना छे तो तमे जरूर लग जो सरस्रीते तमे लखी शक्षो ये पच्छी के वी रिते नम्रता बतावे छे आब दूज सुभाशित मा अपवमावी छे पड़ हा पहला सुभाशित्माची लईशू याद करी लईशू ए पच्छी आपने जवाब लखी शू अने छेल्लो जे प्रश्न छे प्रश्न पांच इर्षा विशे कवी शू कहे छे अहीं नमत छे इर्षाविशे कवीशू मानें छे एं तमारे लखवानू छे तमेशु मानों छे नाई कवीशू कही रहा छे एं तमारे लखवानु छे तो आज सरस्रीते लेकन कारिये कर जो जरूर पड़े तमारा शिक्षकनी मदद अवश्य लेजो विद्यार्थी मित्रों जे एकम नी आपने वाद करी रहा चिये अने जे एकम ने लगती प्रवरूतियों करी रहा चिये एमा एक वस्तु तमें नौन्धी क्या हिया जे एकम गत वर्षे वणया हता एमा सुभाशितों नी वाद हती आने सुभाशित याने के सुवाक्य अथवा तो सुक्ति अथवा तो सुभी चार क्याक ने क्याक आपने स्पर्शे छे जय हम के हूँ काऊ मोटप मोटा नर्तनी आपोय आपकडाई हाथीने भली गंतडी धोल कदी नसुहाई तो आ सुभाशित अच्छे केटलिक चौपाईयों मापन वास्तम सुभाशित चुपाएलू होई कोई संदेश होई सरस्रीते वाक्य एमा कशुक एवू कहवा मोँ आवियो होई कशुक बोध आपवा मोँ आवियो होई पड़े बोध केवो होई बहु सरडता थी आपवा मोँ आवियो होई दूख, खीजू करडे, पिंडिये, रीजू चाटे मूख, तो अशुँ छे, वास्तम आपन सुभाशित छे, कशुख कहवा मागे छे, कशुख कथवा मागे छे, आने आपने सारी रिते जिववा माटे प्रेरित करे छे, तो हवे पचिनू जे प्रश्णा छे ने बाड़ द स्क्रीन पर जोई लए, प्रश्ण पांच, तमने गमती कोई पन पांच सुक्तियों लखो, विद्यार्थी मित्रों, हमणा मैं कहुएं, अहीं, तमारे, तमने पोताने पसंद पड़े एवी पांच सुक्तियों शोधी ने लखवानी छे, आ काम जे तमारे करवानू छे, ए एकम दो अधार लेवानू नथी, तमने मोलिक रित, तमें क्या क्या का वाची होई, क्या क् साबडी होई, टीवे पर रैडीयो पर, क्या क्या K भीत्रों लखाण वाची होई, तो ए बद्धी जे तमारी स्मृतिं ओ, रही होई, ये सुक्तियों लखवानी छे, पांचस सु मनुष्य थी, स्रेष्ठ बीजु न थी, दो एवू प्राणी च्य चे। एक एवू प्राणी छे, कि जे पोतानी बुद्धी थकी, पोतानी विवेक थकी, अन्य प्राणीयों ने संभाड़ी पन शके छे, एमने माटे कशुक करी शके छे, आ प्रुथ्वी ने सुन्दर बनावी शके छे, पने साचे अर्थम मनुष्य होए त्यारेज, तो आ सुक्त प्रुथ्वी ने जिववा लायक बनावे छे, जिववा लायक रहवा दे छे, तो आ प्रकारे अन्य सुक्तियों तमें जरूर लगजो, आ सुक्ति तमारे लखवानी जरूर नती, कारण के आतो मने गमती सुक्ति हती, तो जो ये पच्छी नो प्रश्णा, विद्यार्थी जे पच्छी नो प्रश्ण छे, ए अगाउना प्रश्ण साथे जोडायलो छे, प्रश्ण छे, उपर माथी गमेते एक सुक्ति सम्झावो, तो विद्यार्थी मित्रों, उपर माथी एकले उपर जे तमें पांच सुक्ति लखवाना छो ने, एने तमारे सम्झावानी छे, एकले सुक्ति तो तमें लखी, पड़ एनू वरणन तमारे करवानु छे, और एक पांच एक वाक्के माँ तमें करशो तो ज सम्झावी शक्षोने, एकले सुक्ति माँ तो ओछा शब्दों माँ घणू बधू कहीं होए, तमारे पची एनू वरणन लखवानु छे, आ लख मनुष्या जगत्मा पोताना उत्तम कर्मो थकी, पोतानी स्रेष्ट बुद्धी थकी, उत्तम कारियों करे छे, भलाईना कारियों करे छे, आ प्रकारे मारे लखवानु है तो हुन लखू, पड़ा तो तमारे लखवानु छे, और तमारी पांच गम्ती सुक्ति माथी, कोई पन एक स्रेश्ट पंक्ती तमने शुकति जे लागे, कोई पन एक स्रेश्ट, शुकती जे तमने लागे, ऐने विश्य लखवानू छे, पण हाल मैं, थोड़ी वेर पची, आपने समझी लईए, ईपची लखवानू छे, तो हवे पची नो प्रश्चन पन आपने ज्या लई स्क्रिन पर प्रश्ण साथ उदाहरन मुझब क्रिया विशेशन धरावता पांच वाक्यों लखो उदाहरन पन आपने वाची लेए जयान उतावणों चाले छे विद्यार्सी मित्रों आ थोड़ू भाषा सज्जिता ने लगतू काम करवानू आवे जे आतों बहुझ टमने गमेएँँगे जेमके अई जहे वाた करी जए क्रिया विशेशन ने आपने क्रिया विशेशन काहीं शकिये जेमके अपने पर पर आपने परी थी जयान वारु उतावणों चाले चे यहुझ जेमके लिदे चाले चे, जयान चाले चे, पने जयान केवरी रÁly चाले चे? उतावड़ो अथवा उतावड़ो wrapped M पर तमें कहीं शको, तो अहीं चाले चे ये क्रिया माते विशेशन कहीं चे, उतावडो. पड़े शानू विशेशन चे क्रिया नू, माटे अने आपने शू कही शू? क्रिया विशेशन, समझाई गयू? तमने तो तरत समझाई गयू, तो एक वाक्या आपने लखिये, ते मोटे थी बोल्यो, ते बोल्यो एक क्रिया चे, आपने आमें बोल्यो कि ते बोल्यो, पड़ प्रकेवी रिते बोल्यों, तो मोटे थी, तो ए रिते अहीं मोटे थी शब्द एक क्रिया विशेशन बने छे, बोल्यों शब्दनू क्रिया विशेशन कईू बन्यों, मोटे थी, तो तमे पन आ क्रिया, एटले कि आ कारिया सरस्रिते कर जो, जरापण उतावण न करता, क्यां आक तमने गुंचवन लागे, न समझाए, तो शिक्षक नी मदद लेजो, औने आ प्रवरुत्ती रसपुर्वक कर जो. तो विद्यार्थी मित्रो, आपने जे कदम 20 नी प्रवरुत्ती वो करी रहा चिये, एमा खास करीने एकम आधारित प्रश्णों छे, क्याक भाषा सज्जिताने लगता प्रश्णों छे, पड़ मैं अगावू पन कहुँ, अने त्यारे फरीवार पन कहुँ, कि तमारे अत्या आग खुला राखवाना चे, बराबर समझी लेवानू चे, पामी लेवानू चे, जानी लेवानू चे, अने पच्छी निराते, स्वस्थ चित्ते बैसी ने आप्रवरुत्तियों करवानी चे, लखवानू चे, लख्या पच्छी वडिल ने, इतले कि तमारा वाली श्री न पन करी होय, बनी शके, बुल्तो धाय, बुल्तो माराथी पन थाय, पन आपने अने सुधारी लेवाने चे, अने तमने एम थाय के क्या सुधारी लेवू, एवू पन बने के अंदनने अंदर पन सुधरी शके, अनने एम ना बने तो, अनने एक नौंत पुथी मा तम एस सरसरी वर्णनात्मक जे प्रश्णों चे एने माटे पन तमने मार्ग दर्शन आप पे उबने क्या मा आम लखियू एने बिले आम लखियू हत तो के हो आज रिते शिखाय चे बाड़ दोस्तों तरतने समझी ने थोड़ुक आपने एने एनो महावरो करी ने आपने कईपन शिकता हो होईये ची तो हवे पच्छी नो जे अंतिम प्रश्ण कदम वीस्नों चे ये पन जोई जिलावो चे तो जोईये कदम वीस्नों अंतिम प्रश्ण प्रश्ना आठ आ एकम माथी जोडाक्षर वाड़ा पांच शब्दों लखो औने तैमने शब्दकोष्णा करम मा गोठोवो विद्यार्थी मित्रों शब्दकोष्णो करम औने कक्कावारी नो करम आ अ बान्य क्रम विशे आपने प्रारंभिक दोरनों मा शिख्याचिये भणयाचिये जान्यू छे तमे जानो छो के आपने कख गा-गा-ग यह म बोलिए तक शब्दकोष्णSimka आपने कोलिए जमके सार्थ जोड़नी कोष्णों अत्विम्धय ગોય શબદકોષ હોય તો એ શબદકોષ હોય ને વીષે આપેને વીશે આપ્ય જેક ચોથા દુરંથી શિક્ય જીક્ધતા આ अनि एटला माटे जा प्रश्णा ही आपवामों आवयो चे तो ये प्रश्णा माँ एवू कईू छे के शब्द कोष्णा क्रम मुझब गोठववाना चे शब्दों ने पन काया शब्दों ने तो सुभाश इतो जे एकम हतो ये एकम माथी तमारे जोडाक्षरवाडा ने लखवाना चे एक ब्या शब्दों हुँ तमने लखावू चू स्क्रीन पर जोईए एक शब्द छे हस्त बीजो शब्द छे धेय तो आ रिते बीजा त्रण शब्दों एटले आ ब्या शब्दों में आपयाए तमे राखी शको न राखवाओ तो न राखो तमने अम थाएक ना आमें पांचे शब्दों अमारी रिते शोदी शो तो वाँदों न थी पन तमें बन्ने शब्दों नी विशेष्टा चकासी जोडाक्षर तो छे ने अई यां हस्त शब्द मां क्या जोडाक्षर छे अपने जोईए सने त जोडाया चे तने स जोडवा हस्ता अपने बोली ये ते आरे अने एज रिते धे मां शरुआत मां जोडाक्षर छे धड़ धो छे अने ये साथे जोडाया चे तो आवा विजा शब्दों आ एकम मां थी शोदी में आपने लखवाना चे अने पची एटले पूरू न थी थे जे तो पची पाचा एने किसनी जे प्रवुर्तियों छे एनो मुणभूत आशय तमें समझेहशू आएकम जे सुभा शितों हतों गतवर्षे जेने आपने सरसरीते मानें होतों आएमा जे प्रवुरुत्ती करवानी थाईती ये प्रवुरुती ये प्रकार्णी हती के कशुक ओछा शब्दों मा जरिक कहवानू होई तो आपने केवी रिते कहता हो ये ची उच्छा शब्दों मा कहवानू, असरकारक रिते कहवानू, अने रस पड़े ए रिते कहवानू, ये बद्धीज कड़ा सुभाशित माँ छे, सुक्तियों माँ छे, तमें क्याक ने क्याक अर्थ विस्तार पण करोच, एक कज पंक्ति होए, बराबर, जमके आपने हम कही है, थोड़ो वगडानों स्वास मारा स्वास मा, तो आ एक पंक्ति छे कविता ने, पड़े सुक्ति पण बनी जाये ने, तो एने आधारे, तमें गणू बदू चिंतन करी शको, एमा थी प्रेणा मेडवी शको, औने बीजाने पन प्रेरित करी शको, येटले आ एकम जे हत्तो सुबाशी, तो एमा जुदा-जुदा सर्जकों द्वारा वाद कई थाइधी, कईक ने कईक बोध आपवानी वाद थाथी, पने बोध एमने सिधा शब्दों मा आपियू न थी, एमने कवितानों माध्यम तरीके उप्योग करी ने, तमने रस पड़े, एवा उदाहरणू वेवारी कुदाहरणू द्वारा तमने एमने संदेश आपवानू प्रयत्न कर्यों, और आपने तो एगावू पन गमे, साभणू पन गमे, और गणगणू पन गमे, एप्रकार्नी सुक्तियो अबहती, पने सुक्तियो ने लगता जे कोई प्रश्नों आपने जोया, आठ अपने जोया, तो एग बधाज तमारे सरस्रीते लखवाना चे, तमने एभी विननती छे, के बधीज सुक्तियो बधाज सुभाशित एक वार सरस्रीते पठन करीलो, एक वारेनू घान करी शको तो घान करो, पच्छे आ प्रश्नों ना जवाब जारे तमे लखशो, त्यार ज़ाज जशके, ना गया वर्षे भले आ विद्यार्थी भणे ओहतो, आ एकम, पण एने हजु बधु ताजु छे, एने हजु पण एकलू जावडे चे, तो बाढ़ दोस्तो, आजना एपिसोड मां आपने कदम 20 जोयू छे, दोरन 8 मां आपने चीये, पन दोरन 7 ना पाठ मजवानों आपने विनम्रता पूर्वक प्रहत्न करें चे, तमने गमियू हशे, तमे आप धीज प्रविरुत्ती सरस्रीते करशो, आने साचा आर्थ मजे 20 कदम आपने भर्या चे, एनो लाब आपने हवे जारे पाठ्थे पुस्तक, दोरन 8 ना गुजराती ना पाठ्थे उस्तक ने आपने भणवाना चे, त्यारे एनो खुबज लाब थवानों चे, तो एने माठे आपने तैयार चे ये, तो बाड़ दोस्तो फरीथी मड़ीशू, आवता एपिसोड मों, आप जो!